हेलो, स्वागत है आपका फ्री GK के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भावर। हम न्यू सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ हम 1000 करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस कवर करेंगे 2024 के। ये सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, यहीं से ही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। आज हम इसका पार्ट फर्स्ट कवर करेंगे। पार्ट फर्स्ट में हम 100 क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं। सारे सिलेक्टेड हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, चाहे वो एसएससी हो, UPSC, railway, bank, NDA, army, police, current affairs से क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। और लास्ट वाला क्वेश्चन आपके लिए है जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। अट्ठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए किसे नामित किया गया है? तो गुलजार को और जगत गुरु रामभद्राचार्य को। गुलजार कौन है? कवि है। अगला है, तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कोलंबो में। कोलंबो कहाँ है? श्रीलंका में। जनजातीय कार्य मंत्रालय ने जनजातीय छात्रों के लिए स्वास्थ्य पर एक संयुक्त पहल किसके साथ शुरू की है? आयुष मंत्रालय। आयुष मंत्रालय के साथ यह पहल शुरू की गई है जनजातीय छात्रों के स्वास्थ्य पर ध्यान देने के लिए, है ना। देखिए, गोवा राज्य सरकार ने क्लाइमेट फाइनेंस फैसिलिटी के लिए किसके साथ हाथ मिलाया है? तो वर्ल्ड बैंक के साथ हाथ मिलाया है गोवा राज्य सरकार ने। अगला सवाल है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में कौन सा देश संयुक्त रूप से टॉप पर है? तो देखिए, France, Germany, Italy, Spain, Japan और सिंगापुर, ये सब टॉप पर है। भारत देश है यहाँ पर एटी फिफ्थ नंबर पर। आप देख सकते हैं हम 80 नंबर पर हुआ करते थे, आज एटी फिफ्थ नंबर पर है। तो हम यहाँ पर धीरे धीरे नीचे की तरफ जा रहे हैं, जो अच्छा संकेत नहीं है। नेक्स्ट है, निवेशक शिक्षा और संरक्षण निधि प्राधिकरण ने जागरूकता बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो डीबीएस बैंक के साथ समझौता किया है। अगर आपको जानना है कि हमारा भारत देश की स्थिति कितनी अच्छी है तो आपको इंडेक्स पढ़ना चाहिए। अगर इंडेक्स में हमारी पोजीशन अच्छी है तो मतलब हमारा भारत देश अच्छी पोजीशन पर है, ठीक है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स है, वहाँ पर आप देख सकते हैं भारत देश 111वें नंबर पर आता है। 125 देशों में से 111वें नंबर पर भारत देश है। तो आप देख सकते हैं भारत देश की हाल ही में स्थिति कितनी खराब है, खराब है ना। देखिए, हाल ही में किसने एम्स जम्मू का उद्घाटन किया है? तो पीएम नरेंद्र मोदी, इन्होंने किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में श्री कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला रखी है? संभल, यूपी में, जो पाँच साल में बनकर तैयार हो जाएगा। पीएम विश्वकर्मा योजना किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है पीएम विश्वकर्मा योजना। अगला है, चौथा खेलो इंडिया, चौथा चौथे खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? गुलमर्ग, जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में। अगला है, उत्तर प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन एक्सपो का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ग्रेटर नोएडा में। नौसैनिक अभ्यास मिलन 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? विशाखापट्टनम में।
बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास चौथे का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? नेपाल में। भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन क्या किया गया? संबलपुर, ओडिशा में। केंद्रीय सतर्कता आयोग में नए सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ए एस राजीव को नियुक्त किया गया है। केंद्रीय सतर्कता आयोग के नए सीवीसी बने हैं। नेक्स्ट है, मतदाता जागरूकता अभियान के तहत पंजाब के स्टेट आइकॉन के रूप में नामित किया शुभमन गिल को। इरेडा ने नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं के सह वित्त पोषण के लिए किसके साथ समझौता किया है? पंजाब नेशनल बैंक के साथ समझौता किया है इरेडा ने। सिक्किम सरकार ने किससे, किसके सहयोग से सिक्किम इन, इंस्पायर पहल की शुरुआत की है? तो वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक के सहयोग से सिक्किम इंस्पायर पहल की शुरुआत की गई। पीएम मोदी किस राज्य में वीर लाचित बरफूकन की 125 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण करेंगे? असम राज्य में। नेक्स्ट है, किस केंद्रीय मंत्री ने बीएसई एक्सपो 2024 का उद्घाटन किया है? तो अनुराग सिंह ठाकुर जो है केंद्रीय मंत्री, इन्होंने उद्घाटन किया। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छक्के जड़ने वाले भारतीय कप्तान कौन है? रोहित शर्मा है। कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया? बीपीसीएल के साथ समझौता किया। Institute of chartered accountants of India के अध्यक्ष का पदभार किसने ग्रहण किया है? रणजीत कुमार अग्रवाल ने institute of chartered accounts of India के अध्यक्ष के रूप में। नेक्स्ट है, भारतीय हैमर थ्रोवर रचना कुमारी पर डोपिंग के आरोप में कितने साल का प्रतिबंध लगा? तो इनके ऊपर 12 साल का प्रतिबंध लगाया गया है रचना कुमारी के ऊपर डोपिंग के आरोप में। आईआरसीटीसी के नए प्रबंध निदेशक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया? तो संजय कुमार जैन ने पदभार ग्रहण किया है। अगला है, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को किसने लॉन्च किया? पीएम नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया है। भारत में राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस हर साल कब मनाया जाता है? 12 फरवरी को मनाया जाता है। अगला सवाल देखिएगा, हाल ही में दत्ताजीराव कृष्ण राव गायकवाड़ का निधन हुआ, वह किस खेल से संबंधित थे? तो क्रिकेट खेल से संबंधित थे। देखिए, भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ दिवंगत जनरल बिपिन रावत की प्र, प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? देहरादून में। भारत देश के पहले सीडीएस हैं कौन? जनरल बिपिन रावत। ठीक है, गुप्तेश्वर फॉरेस्ट किस राज्य में है जिसे राज्य के बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के रूप में नामित किया गया? तो ओडिशा राज्य में है, जिसे राज्य के बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के रूप में हाल ही में नियुक्त किया गया। देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने बेहतर आपदा प्रबंधन के लिए किसके साथ समझौता करने का फैसला किया है? तो आईआईटी रुड़की के साथ यह एक तरह का समझौता हुआ है आपदा प्रबंधन के लिए।
भारत किस द्वीप समूह पर नया नेवल बेस स्थापित करने जा रहा है? तो मिनिकॉय और अगत्ती में। अगला है यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने हाल ही में किस देश के रेसलिंग फेडरेशन का निलंबन रद्द किया है? तो भारत। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग जो है, इन्होंने भारत देश का जो रेसलिंग फेडरेशन था इसको निलंबित कर दिया गया था। देखिए हाल ही में किन दो देशों में यूपीआई पेमेंट सिस्टम लॉन्च किया गया है? तो श्रीलंका और मॉरिशस में। वनडे में दोहरा शतक बनाने वाले पहले श्रीलंकाई क्रिकेटर हैं पथुम निसांका। अगला है फिनलैंड के अगले राष्ट्रपति कौन है? तो अलेक्जेंडर स्टब। आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का टाइटल किस देश ने जीता है? तो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। सरकार ने हाल ही में किन दो पूर्व प्रधानमंत्रियों को भारत रत्न देने की घोषणा की है? वैसे इस साल पाँच लोगों को सम्मानित किया गया है, है ना। देखिए वैसे हर साल सिर्फ तीन लोगों के नाम लिए जाते हैं, लेकिन पिछले साल नहीं दिए गए थे तो और दो नाम यहाँ पर ऐड कर दिए गए। तो टोटल इस साल पाँच लोगों का पाँच लोगों के नाम की घोषणा की गई है जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। तो उसमें से दो का नाम देख लेते हैं जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं, पीवी नरसिम्हा राव और चौधरी चरण सिंह। वैसे इसके ऊपर मैंने पूरी अलग से एक वीडियो बना रखी है, है ना, कि किसे किसे अभी तक दिया गया है सारी चीज़ें। देखिए अगला है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। वह किस क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति थे? तो कृषि क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति थे। और चौधरी चरण सिंह जो है वो भी कृषि क्षेत्र में बहुत ही बड़े नेता हुआ करते थे। देखिए चेन्नई सुपर किंग्स ने ऑफिशियल स्पॉन्सर के तौर पर किसके साथ समझौता किया है? तो एतिहाद एयरवेज। अगला है आरबीआई ने लगातार छठी बार रेपो रेट की दर कितने प्रतिशत पर अपरिवर्तित रखी है? 6.5% पर। ओल्जास बेक्टेनोव को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया? तो कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ओल्जास बेक्टेनोव। अगला सवाल, आरबीआई ने एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए वास्तविक जीडीपी वृद्धि का अनुमान कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? 6.5% पे। हाल ही में विद्यांजलि स्कॉलरशिप प्रोग्राम किसने लॉन्च किया? पीयूष गोयल ने लॉन्च किया। अगला देखिएगा, हाल ही में किस देश ने भारतीय नागरिकों के लिए वीज़ा मुक्त यात्रा की घोषणा की है? ईरान ने। और बहुत सारे ऐसा देश, ऐसे देश हैं जिन्होंने घोषणा कर रखी है ना, तो उसमें से ईरान भी एक है। हाल ही में किसी भारतीय हस्ती को यूएई का गोल्डन वीज़ा प्रदान किया गया? सुपर थर्टी के आनंद कुमार को। एशियाई विकास बैंक ने भारत में किसे नए निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो मियो ओका को। अगला है, गुवाहाटी हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? जस्टिस विजय बिश्नोई ने। नई दिल्ली के राष्ट्रीय बाल भवन में दो दिवसीय उल्लास मेले का उद्घाटन किसने किया? अनुराग ठाकुर ने उद्घाटन किया।
देखिए, पहले बिम्सटेक एक्वेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? नई दिल्ली में, है ना। ये पहला बिम्सटेक एक्वेटिक्स चैंपियनशिप है। मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम किस मंत्रालय की पहल है? संस्कृति मंत्रालय की पहल है। देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की आधारशिला कहाँ रखी गई? हैदराबाद में। राजस्थान के नए एडवोकेट जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राजेंद्र प्रसाद को। हाल ही में स्पेस में सर्वाधिक समय बिताने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? ओलेग कोनोनेंको ने। 800 दिन से भी ज़्यादा का समय इन्होंने यहाँ पर बिताया। डिजिटल शेनिंग वीज़ा जारी करने वाला यूरोपीय संघ का पहला देश है फ्रांस। ग्रैमी अवार्ड 2024 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड मिला दिस मोमेंट को। झारखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है चंपई सोरेन ने। सिक्सटी सेवन्थ अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? लखनऊ में। Uttarakhand uniform civil code committee के अध्यक्ष कौन है? रंजना प्रकाश देसाई। यूसीसी को लागू करने वाला आज़ादी के बाद जो पहला देश है वह है उत्तराखंड, ठीक है। और जो गोवा है वहाँ पर आज़ादी से पहले ही यूसीसी लागू था। केंद्र सरकार ने लखपति दीदी योजना के लक्ष्य को बढ़ाकर कितना किया? तीन करोड़। अंतरिम बजट 2024 में किस मंत्रालय को सबसे अधिक बजट आवंटित किया गया? रक्षा मंत्रालय को 6.1 लाख करोड़। नेक्स्ट, अंतरिम बजट 2024 में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए? 2.78 लाख करोड़, है ना, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने फाइलेरिया को खत्म करने के लिए एक मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान शुरू करने का फैसला लिया है? तो उत्तर प्रदेश ने। इंडियन कोस्ट गार्ड डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? एक फरवरी को। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किसे संसद के उच्च सदन राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है? तो सतनाम सिंह संधू को। हाल ही में पुस्तक एक समंदर मेरे अंदर प्रकाशित की गई, यह किसके द्वारा लिखी गई है? तो संजीव जोशी को। फिल्म फेयर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का अवार्ड किस फिल्म ने जीता? बारहवीं फेल ने। आई I S S F विश्व कप 2024 में पुरुषों की 10 metre air rifle shooting event में किसने गोल्ड जीता है? तो दिव्यांश सिंह पवार ने। फर्स्ट क्लास फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज तिहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज है तन्मय अग्रवाल। किसने हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के नए न्यायाधीश के रूप में शपथ ली? तो तमन प्रसन्ना बी वराले ने, प्रसन्ना बी वराले ने। किस राज्य सरकार ने हाल ही में सड़क सुरक्षा बल की शुरुआत की है? पंजाब राज्य सरकार ने सड़क सुरक्षा बल की शुरुआत की।
टाटा ने भारत की पहली प्राइवेट हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया? एयरबस के साथ। तीन ट्रिलियन का बाजार पूंजीकरण पार करने वाली दुनिया की दूसरी कंपनी कौन सी है? माइक्रोसॉफ्ट है। केंद्रीय कैबिनेट ने हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ हुए एमओयू को मंजूरी दी है? ओमान। किसने कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय की नई बिल्डिंग कौशल भवन का उद्घाटन किया है? तो श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को। कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न मरणोपरांत से सम्मानित किया जाएगा। वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? बिहार राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे और इन्होंने जो समाज जो कभी दबाए गए थे उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण काम किए हैं इनको आगे बढ़ाने के लिए। देखिए, राष्ट्रीय बालिका दिवस हर साल का मनाया जाता है चौबीस जनवरी को, सत्रह दो हज़ार बाईस तेईस के लिए। बीसीसीआई अवार्ड 2024 में पॉली उमरगर अवार्ड किसने जीता है? शुभमन गिल ने जीता है पॉली उमरगर अवार्ड। एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय हैं मान सिंह। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना निम्न में से किससे संबंधित है? रूफ टॉप सोलर पैनल से, है ना। छत पर सोलर पैनल लगाए जाएंगे और इसको लगाने में एक लाख पचास हजार से भी ज़्यादा खर्चा आना है, ठीक है, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के तहत। भारत में प्रतिवर्ष पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी को मनाया जाता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने हाल ही में किस राज्य में खोडल धाम ट्रस्ट कैंसर अस्पताल की आधारशिला रखी है? गुजरात, है ना, गुजरात राज्य में खोडल धाम ट्रस्ट कैंसर अस्पताल की आधारशिला रखी गई। उत्तर प्रदेश सरकार किसे उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से सम्मानित करेगी? तो डॉक्टर रितु करिधल श्रीवास्तव और नवीन तिवारी को। अयोध्या में श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह के मुख्य अनुष्ठान का नेतृत्व किया है पीएम नरेंद्र मोदी इन्होंने। अयोध्या राम मंदिर निर्माण के मुख्य वास्तुकार हैं चंद्रकांत सोमपुरा। पेंड्याला लक्ष्मी प्रिया कृष किस नृत्य से संबंधित है जिन्हें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित है। कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। देखिए, इंग्लैंड के खिलाफ आगामी टेस्ट सीरीज से भारतीय टीम के कौन खिलाड़ी बाहर हो गए हैं? विराट कोहली भारत बाहर हो गए हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की 125 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? आंध्र प्रदेश में। फोर्ब्स की हाल ही की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कौन सी है? कुवैती दिनार है।
केंद्र ने सोलहवें वित्त आयोग के लिए पदों के सृजन की मंजूरी दी। सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। पीएम नरेंद्र मोदी ने आठ अमृत परियोजनाओं की शुरुआत महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र के किस शहर में की है? सोलापुर में। अगला है, द्विपक्षीय श्रृंखला के लिए आईसीसी द्वारा नियुक्त पहली निष्पक्ष महिला एम्पायर कौन होगी? सू रेडफर्न। विश्व आर्थिक मंच भारत के किस राज्य में स्वास्थ्य देखभाल और जीवन विज्ञान पर आधारित केंद्र स्थापित करेगा? तेलंगाना में। अगला है, एशिया के सबसे बड़े विमानन एक्सपो विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? हैदराबाद में। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सर्वाधिक शतक लगाने का जो रिकॉर्ड बनाया है रोहित शर्मा ने बनाया है। विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ते हुए भारत के नंबर वन एक शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? रमेश बाबू प्रज्ञानंद। शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन की बारहवीं महासभा का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? नई दिल्ली में। अगला है साल 2023 की दिसंबर महीने के लिए महिला महिला प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड जीता है दीप्ति शर्मा ने। ठीक है, यूक्रेन पर वैश्विक शांति शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? यूक्रेन पर तो स्विट्जरलैंड करेगा। चलिए, ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। हम इसे बहुत सारे पार्ट्स में कवर करने वाले हैं। आज हमने इसका पार्ट फर्स्ट देखा जहाँ पर हमने टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस कवर किए। सारे क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आने हैं। चलिए अब लास्ट वाला क्वेश्चन आंसर बताइए आप। Uttarakhand uniform civil code committee के अध्यक्ष कौन है? चलिए आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल प्रेस ज़रूर कर देना। इसका आंसर क्या होगा आपको कमेंट करके बताना है। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू।